हरे कृष्णा दोस्तों, नमस्कार। बात करते हैं मार्केट्स की कल के लिए कि कल मार्केट में क्या हो सकता है। देखिए, आपके सामने बैंक निफ्टी का एक प्लेन चार्ट मैंने खोल रखा है। आज मैं लाइव था और मैंने साढ़े छः सौ का टारगेट दिया था। ये मार्केट काफ़ी देर तक साइडवेज रही, मगर टूवर्ड्स दी एंड मैंने दो बजे लाइव बंद किया था, लगभग तीन बजे के आसपास अभी मूवमेंट आया है। पंद्रह मिनट के चार्ट पे आपको दिखा सकता हूँ कि टूवर्ड्स दी एंड एक मूवमेंट आया है और साढ़े छः सौ का जो हमारा टारगेट था वो हिट हुआ। हमने एंट्री आ, कुछ यहाँ पे भी करी थी, कुछ यहाँ पे भी री एंट्री करी थी 500 के ऊपर जब मार्केट निकली थी। उसके बाद मार्केट में वॉलेटिलिटी खूब रही। देखो यहाँ पे एक कैंडल नीचे आ रही है, यहाँ पे ऊपर जाकर नीचे आ रही है, बट धीरे धीरे स्लो एंड स्टेडिली मार्केट में टारगेट्स आ गए। बट अगर आप देखोगे पिछले तीन चार दिन का प्राइस एक्शन तो कुछ खास नहीं है। यहाँ पे एकदम साइडवेज दिन रहा। उसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे तो भाई कुछ मार्केट में वॉलेटिलिटी हुई थी, मार्केट गैप अप खुल के ऊपर गई, शॉर्ट कवर हुए, फिर नीचे आई, फिर बीच में बंद हो गई जहाँ खुली। यहाँ पे भी साइडवेज रही। यहाँ पे भी सुबह का जो एरिया है वहीं पे कहीं पे थोड़ा सा डिप आया, थोड़ा सा बाउंस आया, साइडवेज रही। तो यहाँ पे चार दिन से मार्केट में बाउंस तो आ रहा है, मगर इसमें ज़्यादातर गैप अप हो रहा है। आपको यहाँ पे गैप अप दिखाई देगा, सेम क्लोजिंग, गैप अप, लगभग सेम क्लोजिंग। आज फिर से गैप अप, लगभग थोड़ी सी पॉजिटिव क्लोजिंग, मगर ये सब कुछ गैप अप्स में हुआ है, कुछ भी यहाँ पे इंट्राडे में नहीं हुआ। एक चीज़ पॉजिटिव हुई है वो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। डेली चार्ट पे अगर आप जाओगे और पिछले दोनों हाई को कनेक्ट करोगे तो देखो ये वाला हाई और ये वाला हाई मैंने कनेक्ट किया तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही थी, उसके ऊपर आज क्लोजिंग आई है जो कि एक थोड़ा सा स्लाइटली पॉजिटिव है। दूसरा यहाँ पे एक और पॉजिटिव जो लगभग लगभग हो गया है, ये एरिया था सपोर्ट एरिया, यहाँ पे और यहाँ पे मार्केट को सपोर्ट था। जब ये एरिया के नीचे मार्केट आई थी तो हमने एक बहुत शार्प सेलिंग देखी थी तीन दिन में, लास्ट लास्ट मंथ के लास्ट वीक में। तो यहाँ पे तीन दिन में मार्केट कितना गिरी थी अगर आप देखोगे तो तीन दिन के अंदर अंदर मार्केट जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे बिकॉज ऑफ एक्सपायरी पोजीशंस बनी होती है तेरह सौ पॉइंट गिर गई थी। अभी हम स्लो एंड स्टेडीली रिकवर कर रहे हैं और इसके ऊपर निकल गए हैं। इसी लेवल पे हमने रेजिस्टेंस खाया था जब बाउंस किया था पहली बार, फिर गिरे थे, लेकिन डब्ल्यू बना के अब हम ऊपर निकल गए हैं। तो डब्ल्यू की नेक लाइन भी टूट गई है। तो यहाँ पे छोटी छोटी कैंडल्स बन रही है इंट्राडे में। अब यहाँ पे इंट्राडे में कुछ मोमेंटम आया नहीं है, तो कल शायद इंट्राडे में एक बड़ी चाल बने। अब वो चाल ऊपर या नीचे किसी भी तरफ हो सकती है क्योंकि ये डू और डाई लेवल्स हैं। अगर मार्केट का ये डाउन ट्रेंड है तो यहाँ से मार्केट गिर के फ्रेश लो भी बनाने जा सकती है। अगर मार्केट का ये अप ट्रेंड है तो अगला रेजिस्टेंस इस एरिया में है, तो मार्केट यहाँ से एक बड़ा कैंडल बना के यहाँ पे कहीं पे पहुँच जाएगी, फिर इधर टाइम बिताने लग जाएगी, दो तीन चार दिन पाँच दिन छः दिन ज़्यादा भी यहाँ पे मार्केट थोड़ा ऊपर नीचे करेगी और फिर आने वाले दिनों में हम यहाँ पे फोर्टी फाइव थाउजेंड भी टूट के फोर्टी सिक्स थाउजेंड की तरफ बढ़ते हुए वापस देखेंगे। तो अगर मार्केट को फोर्टी सिक्स थाउजेंड की तरफ जाना है तो यहाँ पे अभी एक इंट्राडे बाइंग चाहिए हमें, और इंट्राडे में बाइंग तभी अच्छी होती है जब मार्केट फ्लैट या गैप डाउन खुले। यानी कल मार्केट गैप अप खुलेगी तो अगेन फिर जैसे अभी रोज़ रोज़ हो रहा है वैसे ही होगा, और हर रोज़ एक चीज़ नहीं हो सकती। मार्केट काफ़ी दिनों से लगातार गैप अप ही खुल रही है, तो कल मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा गैप डाउन खुले। अब यहाँ पे कल finnifty की एक्सपायरी भी है तो वहाँ से भी हमें थोड़ा सा you know कुछ मज़ा आ सकता है। पहले एक बार आइए बैंक निफ्टी का ही चार्ट देखते हैं, फिर finnifty पे भी आएंगे। देखिए अगर कल मार्केट गैप डाउन खुलती है ये देखिए ये जो है एरिया, ये एक रेजिस्टेंस एरिया और इसके ऊपर फिर यहाँ पे हमें कंटिन्यूस मोमेंटम देखने को मिल सकता है। चौवालीस छः सौ सात सौ तक के भी टारगेट रह सकते हैं। तो अगर कल मार्केट गैप डाउन खुलती है तो हमारे को बहुत अच्छा ट्रेड बन सकता है। अगर मार्केट ज़्यादा बड़ा, मैं गैप डाउन नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ लेट्स से हंड्रेड या सेवेंटी एटी पॉइंट्स नीचे खुलती है तो यहाँ पे मार्केट टाइम बिताती रहे और उसके बाद यहाँ से जब ब्रेकआउट करे तो हम बाय कर सकते हैं और इस मोमेंटम को हम खा सकते हैं। यहाँ से मार्केट फोर्टी फोर जाए या फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड जाए या फोर्टी फोर पार करके और ऊपर जाए, ये पूरा का पूरा मोमेंटम बहुत बढ़िया एक कैप्चरेबल मोमेंटम होगा। बट वो तभी होगा जब गैप डाउन खुले। सोचिए कल वापस ये गैप अप खुल जाती है तो होगा क्या कि रोज़ गैप अप खुलने से फिर इवेंचुअली मार्केट कभी ना कभी, देखो रोज़ क्या हो रहा है, मार्केट नीचे आती है इंट्राडे में, फिर होल्ड करके ऊपर चली जाती है, नीचे आई होल्ड करके आज भी ऊपर चली गई। यहाँ पे भी क्या हुआ था, एक फॉल आया था, फिर एक अच्छा बाइंग हैपनिंग हो गया। यहाँ पे बार बार ऐसा नहीं होगा, रेट महंगे होते जा रहे हैं। तो अगर यहाँ पे मार्केट इधर वापस गैप अप खुलती है तो फिर यहाँ से हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि नीचे आए और मे बी और नीचे जाए। तो कल अगर बड़ा गैप अप खुला तो मैं फिर बाइंग का व्यू अब लेना छोड़ दूंगा और मे बी मैं यहाँ पे सेलिंग का व्यू लूँगा या फिर प्राइस एक्शन देख के सेलिंग करूँगा। मान लीजिए गैप अप खुली और मार्केट थोड़ा ऊपर गई तो फिर वहाँ पे कहीं पे सेलिंग करूँगा। बट अब अब यहाँ पे गैप अप के केस में आपको बाइंग में रिस्क टू रिवॉर्ड नहीं मिलेगा फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास। तो हम छः सौ पे आ गए तो अब दो सौ पॉइंट ऊपर खुल गए तो वहाँ पे फिर आपको दो सौ पॉइंट की अपसाइड के लिए दुनिया भर का रिस्क लेने के लिए कोई मतलब नहीं है। तो वहाँ पे फिर आप सेलिंग के बारे में सोचिएगा, चाहे आपको कल मौका ना मिले परसों मिले। बट अगर कल मार्केट गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पे एक अच्छा ट्रेंड चल रहा है और हम यहाँ पे एक बढ़िया बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा हो जाएगा finnifty के अंदर। तो finnifty आज फोर फोर्टी पे था जब मैंने लाइव ट्रेडिंग में कहा था कि उन्नीस पाँच सौ के ऊपर जा सकता है, छः सौ तक जा सकता है। तो आज यहाँ पे आप देखोगे किसी ने अगर उन्नीस पाँच सौ की कॉल ले ली होगी जब मार्केट नीचे थी तो उसको एक इवेंचुअली स्लो स्टेडी मूवमेंट मिला और अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। अभी यहाँ पे finnifty अगर कल देखिए, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी बना लेता हूँ मैं, इस ट्रेंड लाइन को लगभग लगभग अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है, सभी लोग यहाँ पे लग रहे हैं। तो कल अगर finnifty थोड़ा गैप डाउन खुलता है, लेट से फाइव हंड्रेड के आसपास खुलता है और इस एरिया को होल्ड करता है, यहाँ पे मार्केट खुद को मेंटेन करती है आज की क्लोजिंग और इस गैप डाउन के बीच में, तो हमें होगा क्या कि यहाँ पे सेकंड हाफ में या दस साढ़े दस के बाद एक बढ़िया मोमेंटम मिल सकता है और हम छः सौ चालीस और छः सौ अस्सी इस रीजन तक जा सकते हैं, काफ़ी बड़ा मोमेंटम मिल सकता है। तो ये आप कैप्चर कर सकते हो। कल finnifty की एक्सपायरी है, अगर कल आना होगा तो इस तरह से आ सकता है और इस केस में आप स्टॉप लॉस अपना फोर एटी के आसपास रख सकते हो, मतलब डिपेंड करेगा एंट्री का मिली, बट आपको तीस चालीस रुपये से ज़्यादा का रिस्क नहीं होगा और hundred one fifty one eighty points का टारगेट होगा। तो रिस्क टू रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा होगा बाइंग के केस में अगर आप यहाँ पे करते हो, क्योंकि यहाँ पे अब आपको कोई खास रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिलेगा ऊपर और मार्केट यहाँ से थोड़ा फ्लो में निकल सकती है। देखिए हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं, अगर आपको मैं क्लोजिंग बेसिस पे दिखाऊँ, यहाँ पे इधर से ही एक बड़ा सा फॉल आया था जब हमने इस एरिया को होल्ड नहीं किया था, इधर इसको तोड़ा था, फिर एक ब्रेकडाउन आया था। तो अगर अभी हम इसके ऊपर निकलते हैं ना कल, तो हमें यहाँ पे बड़ा मोमेंटम मिल सकता है। तो अगर कल फ्लैट भी खुलता है finnifty तो फाइव सिक्सटी के ऊपर आप बाय कर सकते हो।
ठीक है, फ्लैट भी खुलता है तो 560 के ऊपर बाय कर सकते हो। और 560 के ऊपर बाय करने पे आपका जो पहला टारगेट है वो अगेन जो मैंने बोला 640, 50, 60 ये एरिया का रहना चाहिए। तो अगेन वहाँ पे भी रिस्क टू रिवॉर्ड ठीक है, बट अगर अगर कल ये वापस गैप अप खुल जाता है 600 के ऊपर, 620, 25, 30 पे, तो मैं कल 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 का दिन शायद ट्रेडिंग को अवॉइड करूँगा और फिर इस एरिया में मैं मे भी कुछ नेगेटिव बना तो शॉर्ट कर सकता हूँ, बट बाइंग को मैं थोड़ा सा शायद फिर अवॉइड कर दूंगा। हो सकता है यहाँ से मार्केट ब्रेकआउट कर जाए, but I will let it go. मैं यहाँ पे जितना रिस्क टू रिवॉर्ड को समझता हूँ, गैप अप के केस में कल इग्नोर करेंगे, बट फ्लैट या कहीं पे भी मार्केट खुले तो बाइंग का केस लेना है और हमें बढ़िया टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं इस रीजन के। और उसके बाद यहाँ पे अगेन ये टाइम बिताता है, अगर 2-4 दिन 5 दिन इधर ही बना रहता है तो फिर हम आने वाले दिनों में एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। यहाँ पे देखिए मार्केट ग्लोबल मार्केट से सेंटीमेंट लेके ऊपर भाग रही है और अगर आप यहाँ पे नैस्डैक का चार्ट देखोगे तो नैस्डैक हर रोज़ भर रहा है, पॉजिटिव है, लेकिन इस चैनल के अंदर ये काम कर रहा है। अब चैनल के अपर एंड के आसपास आ गया है। अभी आप देखो यहाँ पे लगभग 6 दिन लगातार ये पॉजिटिव बंद हो गया है। कल अगर ये सातवां दिन भी पॉजिटिव, मतलब आज भी ये सातवां दिन भी पॉजिटिव बंद होता है रात को, तो कल का दिन हम लोग फिर एक सेलिंग का ही प्लान करेंगे, क्योंकि यहाँ पे 7 दिन लगातार तेज़ी के बाद कुछ तो करेक्शन आएगा और फिर ब्रेकआउट आएगा। अगर ये यहाँ से सीधा ब्रेकआउट करता है तो ब्रेकआउट फेलियर का चांस ज़्यादा होगा और फिर यहाँ से मार्केट में फॉल ज़्यादा बड़ा आ सकता है। तो अगर मार्केट को सस्टेनेबल बेसिस पे ऊपर जाना है तो फिर थोड़ा सा गैप डाउन खुल के या फ्लैट खुल के जाए तो वो कामयाब है, तो हम बाइंग करेंगे, ट्रेंड के साथ ही जाएंगे। मगर अगर मार्केट यहाँ पे लेट से किसी कारण से बड़ा गैप डाउन खुल जाती है, जैसा कि हम लोग अभी तक डिस्कस नहीं किए हैं, बट लेट से यहाँ पे बैंक निफ्टी 500 के नीचे खुल जाता है, 620 30 पे बंद कर रहा है, तो 150 पॉइंट 200 पॉइंट गैप डाउन खुल जाता है, 450 पे खुल जाता है, तो फिर कल का दिन हम एक देखेंगे किस तरह से प्राइस एक्शन बनता है। गैप डाउन बड़ा ज़्यादा खुलने के बाद, ठीक है, 100 पॉइंट का गैप डाउन होगा समझ जाएंगे, बट अगर बड़ा गैप डाउन खुलता है तो हम देखेंगे कि भाई बैंक निफ्टी क्या कोई नेगेटिव क्लोजिंग दे रहा है, कोई नीचे की कैंडल बना रहा है, बना रहा है, तो फिर हम ये इससे क्लू ले सकते हैं कि भाई मार्केट में एक अप मूव आया, वापस रिजेक्शन हो गया और वापस ये घूम गया। फिर हम परसों से नेगेटिव साइड पे प्लान करेंगे। बट दिवाली है, माहौल जैसा है, अभी लगता नहीं है कि बहुत बड़ा कुछ होगा, तो कल एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है और उसके बाद फिर मार्केट 2-3 दिन के लिए साइडवेज जा सकती है, अच्छे लेवल पे खुद को मेंटेन करेगी तो आने वाले दिनों में तेज़ी के लिए जा सकती है। ये एक आइडियल सिनेरियो है। तो बड़ा गैप अप हुआ तो इग्नोर कर देना, या फिर सेलिंग का सोचना होगा, कुछ कंफर्म मिले तो सोचना। और अगर बड़ा गैप डाउन खुलता है तो आप आ, देखो प्राइस एक्शन और उसके बाद सेलिंग करना हो तो करना। अगर मार्केट फ्लैट छोटा मोटा पॉजिटिव या थोड़ा बहुत डिसेंट डाउन खुलती है तो वहाँ पे तीनों में बढ़िया बाइंग का मोमेंटम बन सकता है। आपको लेवल्स मैंने बता दिए। निफ्टी की बात करते हैं थोड़ी सी। तो देखो निफ्टी में आज इंट्राडे में अच्छी बाइंग आई है, फिर भी निफ्टी गैप अप खुला, उसके बाद कंटिन्यू किया और ये काफ़ी हद तक टूवर्ड्स दी मतलब एंड जो है हम देखेंगे कि एक बाइंग काफ़ी अच्छी चली है। जब भी मार्केट में सेकंड हाफ में टूवर्ड्स दी एंड बाइंग होती है वो जनरली बड़े प्लेयर्स करके जा रहे होते हैं। तो यहाँ पे निफ्टी के अंदर हमने कल के वीकेंड वाले वीडियो में भी बात की थी कि अगर आज मंडे को मार्केट गैप अप खुलती है तो शायद निफ्टी में ज़्यादा अच्छा मोमेंटम रहेगा, तो वैसा दिख भी रहा है। निफ्टी 1% ऊपर है, बैंक निफ्टी लगभग लगभग 0.7। तो यहाँ पे निफ्टी में अभी भी थोड़ी जगह है, क्योंकि देखो निफ्टी जो है ना इतना ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ा, निफ्टी में अभी भी जगह है और निफ्टी के अंदर 530 फाइव फिफ्टी ये सब टारगेट्स पेंडिंग है। तो निफ्टी अगर 400 के ऊपर खुद को मेंटेन करता है तो आप 500 प्लस के टारगेट के लिए ही प्ले करोगे। बट निफ्टी ख़राब हो जाएगा अगर 400 के नीचे आता है। और 400 के नीचे मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आपको ब्लाइंडली शॉर्ट करो, 400 के नीचे क्लोजिंग आने दो, कोई नेगेटिव कैंडल बनने दो एक दिन, फिर निफ्टी को शॉर्ट करेंगे। तो निफ्टी में सेलिंग का व्यू तो बिल्कुल अवॉइड है, लेकिन यहाँ पे अगर निफ्टी फ्लैट, छोटा सा गैप डाउन, छोटा सा गैप अप, ठीक है, खुलता है, कोई दिक्कत नहीं है। निफ्टी में 500 प्लस के टारगेट अभी भी पेंडिंग है और उनके लिए हम प्ले करेंगे। आइडियल केस में निफ्टी 530, 540 तक जाए, फिर वहाँ पे डिसाइड करेंगे कि भाई वहाँ से और फॉल आना है कि वहाँ पे मार्केट रुकती है, संभलती है और ब्रेकआउट करती है, फिर तो ऊपर जाना है। बट ये अभी मार्केट में जो मोमेंटम चल रहा है 4 दिन से, अब निफ्टी भी यहाँ से ज़्यादा जगह नहीं बची, तो एक आध दिन और अगर तेज़ी हो जाती है तो फिर हम वहाँ पे उस तरह से प्लान करना शुरू कर देंगे। तो दोस्तों ये मेरा ओवरऑल व्यू था। अभी मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको एक स्टॉक के अंदर यहाँ पे ट्रेड देना चाहूँगा, वो है आईसीआईसीआई बैंक। इसका चार्ट देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है। तो बैंक निफ्टी की तरह आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट भी बड़ा अच्छा बना है और यहाँ पे इसने ब्रेकआउट कर दिया है। आज के दिन में इसने ब्रेकआउट किया है। ये एक ट्रेंड लाइन मैंने इसकी बना रखी है, जैसे बैंक निफ्टी की है वैसे ये की है। तो ये अगर खुद को 940 के ऊपर होल्ड करता है, 940 के ऊपर, तो 940 का अपना स्टॉप लॉस मान के इसको आप बाय कर सकते हो। पोजिशनली इसके टारगेट थोड़े बड़े ले सकते हो और शॉर्ट टर्म में आपको 960 का टारगेट है, यानी 940 से 960 20 रुपये का टारगेट है। और डिपेंड करेगा एंट्री कहाँ मिलती है, 944 पे मिलती है कि 946 पे मिलती है, 47 पे मिलती है, तो आपको 15-20 रुपये का टारगेट रह जाएगा और 7 8 6 रुपये का, 5 रुपये का एक स्टॉप लॉस रहेगा। एंड अगर ये ब्रेकआउट करता है तो फिर और बड़े टारगेट्स के लिए भी तैयार है। बहुत अच्छा स्टॉक है, तो इसको आप अगर लेते हो तो लेके रख सकते हो। आईसीआईसीआई बैंक यहाँ से कुछ अच्छा कमाल कर सकता है। दूसरा स्टॉक रहेगा रिलायंस, ये भी एक हैवी वेट स्टॉक है। देखिए हैवी वेट स्टॉक्स जब ऐसे पॉइज्ड हो जाते हैं ना मार्केट के कुछ अच्छा करने के लिए, तो वो फिर एक इंट्राडे में बड़ा मोमेंटम आने की तैयारी होती है। और हमने ऐसा पास्ट में भी बहुत बार देखा है इस चैनल पे, तो आपको मालूम ही होगा। यहाँ पे देखिए अगर मार्केट में रिलायंस की बात करें तो स्लो स्लो अभी छोटी छोटी कैंडल्स के साथ एक अपमूव आ गया। अब एक बड़ा कैंडल यहाँ पे बन सकता है, जो ये जो एरिया है, तो 2380 तक रिलायंस जा, जा सकता है। और बहुत अच्छी प्यारी सी कैंडल बनी है, एक अच्छे एरिया में बनी है। रिलायंस में भी अगर कुछ स्टॉप लॉस रखना हो तो आपको 15 रुपये का रख सकते हो, तो आप 2325 के आसपास स्टॉप लॉस रख सकते हो। अब आपको ये 2-4 रुपये नीचे मिले तो भी बाइंग का केस है, 2-4 रुपये ऊपर मिले या फ्लैट मिले तो भी बाइंग का केस है। टारगेट मैंने आपको 80 का बता दिया। बट अगर इसमें भी अगर कुछ रात को ग्लोबल मार्केट में ख़राब होता है, बड़ा गैप डाउन होता है, तो फिर हम बोलेंगे ब्रेकआउट फेलियर हो रहा है वगैरह वगैरह, बट वो बात की बात है। हम फेलियर के लिए मार्केट को एक दिन का मौका देंगे, पहले एक दिन मार्केट कुछ नेगेटिव एरिया में खुल के क्लोज करे, फिर अगले दिन सोचेंगे कि भाई सेलिंग करनी है कि नहीं करनी। अभी जो मोमेंटम चल रहा है बहुत स्ट्रॉन्ग है और बाइंग के साइड का ही है, तो चांसेस तो पॉजिटिव ही हैं। बस अगेन बहुत बड़ा गैप अप खुल गया तो फिर अगेन आपको मौका नहीं मिलेगा और फिर वहाँ पे कुछ ट्रेडर्स जैसे मैं खुद भी <laughs> सेलिंग का व्यू लेना चालू कर देंगे ऊपर के एरियाज में। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि गैप अप खुले छोटा मोटा चलेगा, बहुत बड़ा गैप अप रोज़ रोज़ मार्केट खुल के सस्टेन करे वो थोड़ा डिफिकल्ट है। यहाँ पे दोस्तों एक स्टॉक और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, वो है यहाँ पे बजाज फिनसर्व। इसकी बात हम लगभग रोज़ ही करते हैं अपने चैनल पे। तो ये लास्ट ट्रेडिंग सेशन में गिर गया था suddenly, I don't know dividend था या क्या था, बट अभी भी पैटर्न अच्छा है। बजाज फिनसर्व अगर 1570 के ऊपर जाता है तो आप इसके अंदर फिर से बाइंग कर सकते हैं और आपको स्टॉप लॉस पाँच रुपये का ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना, पाँच छः मतलब पाँच रुपये के आसपास। और आपके टारगेट जो है, पहला टारगेट रहेगा 94, दूसरा टारगेट आपका जो रहेगा वो रहेगा 1600 का राउंड लेवल। 1600 रुपीज़ के ऊपर अगर ये सस्टेन कर जाता है, क्लोज कर जाता है, तो फिर आने वाले दिनों में बड़े टारगेट्स के लिए इसमें जगह खुल जाएगी। तो बजाज फिनसर्व मेरा अगला स्टॉक है। दोस्तों आपको वीडियो उम्मीद करता हूँ पसंद आ रहा होगा और मैं चाहूँगा आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। आज के लिए इतना ही, हम कल फिर से मिलेंगे। हरे कृष्णा।